तो आज हम बात करने वाले हैं नए राशन कार्ड अप्लाई करने अप्लाई करने के बारे में। ये एक बदलाव हुआ है कि पहले हमें राशन कार्ड बनवाने के लिए इधर उधर भागा-दौड़ी करना पड़ता था, पर अब ये हम कहीं भी जाने का ज़रूरत नहीं है। नए राशन कार्ड कैसे अप्लाई होगा, और सबसे अच्छी बात यह है कि नया राशन कार्ड एक सप्ताह नौ दिन में बन के पूरा रेडी हो जा रहा है। और ये सब माध्यम से हुआ है, जीविका के माध्यम से ये सब बन रहा है। तो आज आपको वही वीडियो में दो मेथड मेथड बताने वाला हूँ जीविका के बारे में कि जीविका दीदी का आपका एरिया या पंचायत में जो भी है, आप उनका नाम कैसे निकाल सकते हैं कि आपके एरिया में कितने जीविका दीदी लोग हैं, कितने लोग जीविका में काम करते हैं, सबका लिस्ट। और दूसरा बताऊंगा आपसे कि जीविका दीदी लोग का नंबर कहाँ से मिलेगा, जो आपके ब्लॉक स्तर पे जो हैं, आप घर बैठे उनसे बातें कर सकते हैं। आपको मैंने भी अपने एरिया का बात किया है, बहुत ही अच्छी जानकारी वो लोग दे रहे हैं। राशन कार्ड बनवाने का आपका ये भी फ़ायदा होगा कि एक सप्ताह में तो आपका राशन कार्ड मिल जाएगा, और प्लस में जो अभी एक हज़ार जो राशन धारकों को जो मिल रहा है एक एक हज़ार रुपया, वो भी आपको मिल जाएगा। एक सप्ताह बनने के बाद आप उसको अप्लाई कर सकते हैं, तो वो भी आपका एक बेनिफिट हो गया है। तो वीडियो के साथ बने रहिए, इसको स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा, बारीकी से स्टेप बाय स्टेप में सब कुछ समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले जान लेते हैं, मन में क्वेश्चन होता है कि जीविका होता है क्या है। जीविका एक बिहार का बहुत बड़ा सोसाइटी है जो बिहार गवर्नमेंट चलाती है। जो गरीब लोग हैं उनको सहायता के लिए ये चलाती है। जो महिला वर्ग के लोग हैं उनको फ्री में सिलाई कढ़ाई ये सब सिखाती है और बिजनेस करने का अपॉर्चुनिटी भी देती है। यहाँ पे तो अब माइक्रो फाइनेंस भी अब यहाँ पे देख सकते हैं, माइक्रो फाइनेंस भी स्टार्ट कर दिया है। यहाँ पे थोड़ा थोड़ा आप करके इन्वेस्ट करें कर सकते हैं। और एक यहाँ पे ये लोन भी दे रहा है ये लोग कि लोन लेके आप अच्छे खासे बिजनेस कर सकते हैं। तो वीडियो के साथ बने रहिए, मैं सब कुछ बारीकी से समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले मैं बताता हूँ इस वेबसाइट को आप ओपन कैसे करेंगे। वेबसाइट का लिंक है B R L P dot in. आप उसको आपके मोबाइल में गूगल हो, यूसी ब्राउज़र हो या फिर क्रोम हो, किसी भी गूगल ब्राउज़र में जाके आप इसे टाइप करके B R L P dot in, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे भी दूंगा, वहां से आप जाके इसे खोल सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि आपके एरिया का जो जीविका दीदी है उनका लिस्ट आप कैसे निकालेंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे लाइन बाय लाइन जो ऑप्शन दिया हुआ है, यहाँ पे एम आई एस रिपोर्ट दिया हुआ है। यहाँ पे जाएंगे, नीचे में देखेंगे डैशबोर्ड करके यहाँ पे एक ऑप्शन है, इस पे हम क्लिक करेंगे। ओके, तो ये हमारा खुल चुका है। तो यहाँ पे देखें यहाँ पे ऑप्शन जो यहाँ पे रिपोर्ट फिल्टर दिया हुआ है, यहाँ पे हम सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। यहाँ पे जो नीचे यहाँ पे देखते हैं S H S H G search report, इस ऑप्शन पे यहाँ पे हम क्लिक करेंगे, ओके। और यहाँ पे हम सिलेक्ट कर लेंगे अपना ज़िला, जो हमारा ज़िला है उसको हम सिलेक्ट कर लेंगे। जैसे मेरा ज़िला सारण है तो मैं अपना ज़िला सिलेक्ट कर लूँगा। उसके बाद से यहाँ हम अपना ब्लॉक का नाम सिलेक्ट कर लेंगे, ओके। तो मैं अपना ब्लॉक का नाम सिलेक्ट कर लेता हूँ, आप अपने ब्लॉक का नाम सिलेक्ट कर लीजिएगा। और यहाँ पे हम अपने गांव का नाम सिलेक्ट कर लेंगे, ओके। तो वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा, स्किप करने से आपको फिर समझ में नहीं आएगा, फिर आप वीडियो में कमेंट करिएगा नीचे कि मुझे कुछ समझ में नहीं आया। वीडियो के साथ बने रहिए, एकदम बारीकी से सब कुछ लाइन बाय लाइन में समझा समझा रहा हूँ। बस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा, क्योंकि इस टाइप का वीडियो मैं जब भी लाऊंगा तो आपके आपको मिल जाएगा आप आपके जानकारी के लिए। तो ये सब कंप्लीट करने के बाद इसको भरने की ज़रूरत नहीं है, ये select C O B name है, सब कुछ ये भरने के बाद यहाँ पे search S A G report पे हम क्लिक करेंगे, ओके। थोड़ा सा वक्त लगेगा, उसके बाद ये खुल जाएगा, थोड़ा सा इंतज़ार करते हैं। तो दोस्तों वीडियो को स्किप बिल्कुल भी नहीं करिएगा, ध्यान से बने रहिए। ये एक बदलाव किया है, बहुत ही अच्छा किया है, इससे बहुत ही फ़ायदा होने वाला है कि पहले इधर उधर भागा दौड़ी करना पड़ता था। और इसका फॉर्म भी है, फॉर्म फॉर्म मैं बता दूंगा आपको कहाँ से कैसे डाउनलोड करना है, वहाँ से आप डाउनलोड करके उसका प्रिंट आउट निकलवा के आप उसे सबमिट कर सकते हैं। मैं सब कुछ आपको बारीकी से लाइन बाय लाइन सम, समझा दूंगा कि आप फॉर्म कहाँ से डाउनलोड करेंगे, कैसे क्या करेंगे। तो यहाँ पे हम कंट्रोल एफ प्रेस करेंगे तो यहाँ पे खुल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे हम सबसे पहले अपना एरिया का जो हमें सिलेक्ट करना है वो यहाँ पे हाईलाइटेड हो जाएगा। तो जो फर्स्ट वाला होगा उस पर हम क्लिक करेंगे, ओके। तो जो हमारा एरिया का यहाँ पे देख सकते हैं, district name Saran, block name, panchayat name, village name, सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है। S S G I D, S S G name यहाँ पे दे रहा है। तो फर्स्ट वाले पे हम अपना क्लिक कर लेंगे। जो आपका जो एरिया होगा, जो आपका पंचायत होगा, उसके हिसाब से आप, आप क्लिक कर लीजिएगा, ओके। तो यहाँ पे हम क्लिक करके देख लेते हैं, ओके। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद ये खुल चुका है। तो यहाँ पे स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं ये जो मेरी एरिया का जो है वो यहाँ पे आ चुका है, ओके। ये सब जो लोग हैं मेरे एरिया का जीविका दीदी लोग का ये है, ये मेरे एरिया का है। ऐसे ही आप अपने एरिया का भी सर्च कर सकते हैं। ये दस लोग है, आपके आसपास का जो भी लोग है सबका यहाँ पे नाम दिखा देगा, ओके।
ये एक हो गया कि आप ऐसे यहाँ से, ये एक तरीका हो गया कि आप ऐसे एक लिस्ट निकाल सकते हैं। वीडियो को यहीं से छोड़ के मत जाइएगा, क्योंकि दूसरा तरीका मैं बताने वाला हूँ कि अब इनका नंबर आप कैसे निकाल सकते हैं, घर बैठे आप इनसे बात कैसे कर सकते हैं, जानकारियाँ ले सकते हैं, आपको जाने की भी ज़रूरत नहीं है। तो दूसरा तरीका मैं बताने वाला हूँ। दूसरा तरीका यहाँ से अबाउट अस का ऑप्शन दिया है, ओके। तो अबाउट अस का सबसे नीचे में ह्यूमन रिसोर्स का एक ऑप्शन है। उसके बाद यहाँ list of staff, list of staff पे क्लिक करेंगे, ओके। थोड़ा सा वक्त लगेगा, नेट मेरा थोड़ा स्लो है इसलिए थोड़ा वक्त लगेगा, ठीक है। थोड़ा सा वेट करते हैं, ये खुल जाएगा। हाँ देखिए ये खुल रहा है, नेटवर्क मेरा थोड़ा स्लो है इसीलिए खुल जा रहा है। वीडियो को ज़रूर लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। देखिए तो यहाँ पे खुल चुका है ये, यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे नाम, यहाँ पे ईमेल एड्रेस, यहाँ पे उनका नंबर और यहाँ उनका पद का नाम। तो इन लोगों को हमें कॉल नहीं करना है, इन्हें हमें तभी कॉल करना है जब हमें खूब इमरजेंसी काम हो या फिर हमारे ब्लॉक से काम नहीं हो रहा है, फिर हम इन्हें फ़ोन करेंगे। तो हमें तो जानना है कि हमारे ब्लॉक एरिया का कौन सा है। तो इसका फाइल देख सकते हैं, ये फोर्टी इलेवन पेज का ये है। तो इन्हें हमें फ़ोन नहीं करना है, हमें तो अपने पंचायत के एरिया का नंबर निकालना है। तो वीडियो के साथ बने सब कुछ मैं आपको बारीकी से समझाने वाला हूँ। तो इस पर हमें डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट मैनेजर, इस पर क्लिक करने के बाद यहाँ से हमारा डिस्ट्रिक्ट प्रोजेक्ट मैनेजर लोगों का नंबर आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे सबका बारीकी से सबका जो जिला है डिस्ट्रिक्ट नेम के हिसाब से यहाँ यहाँ अपना खोज सकता है कि जो जिसका डिस्ट्रिक्ट है अपने डिस्ट्रिक्ट वाइज से नंबर निकाल सकता है। और यहाँ पे ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजर, ओके, यहाँ पे ब्लॉक वाइज जो नंबर दिया हुआ है यहाँ से आप उनका उन सब का नंबर निकाल सकते हैं, ब्लॉक ब्लॉक प्रोजेक्ट मैनेजर। और यहाँ पे दिया ऑल स्टाफ लिस्ट, यहाँ पे ऑल स्टाफ लिस्ट पे क्लिक करेंगे तो ये पीडीएफ डाउनलोड होने में थोड़ा सा वक्त लगेगा, बस थोड़ा सा इंतज़ार करिए, डाउनलोड हो जाएगा। यहीं से हमारा जितना भी होगा एरिया का सब कुछ यहाँ से नंबर निकल जाएगा, जो जीविका लोग हैं, जीविका दीदी लोग हैं, ओके। तो यहाँ से देख सकते हैं 201 पेज का ये पूरा पीडीएफ फाइल है। तो क्वेश्चन आता है कि हम इसमें अपना एरिया का कैसे खोजेंगे। सेम प्रोसेस है, मैं अभी अपने लैपटॉप में कर रहा हूँ, ये सेम चीज़ आप अपने आप मोबाइल में भी कर सकते हैं, ओके। ऐसा नहीं है कि मोबाइल में नहीं निकलेगा। तो इतना बड़ा पेज है, हम अपने एरिया का इसमें कैसे खोजेंगे। तो यहाँ पे कंट्रोल एफ दबाएंगे और यहाँ हम अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम सर्च करेंगे। अगर आप मोबाइल से कर रहे हैं तो साइड में देखिएगा थ्री डॉट का ऑप्शन आएगा, वहाँ पे क्लिक करिएगा तो फाइंड का एक ऑप्शन आएगा, उस पर क्लिक करिएगा और वहाँ से अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम सर्च कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम मैं अपना डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख रहा हूँ, C H A P R A, Chhapra.
ओके, तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे डिस्ट्रिक्ट का जो भी लोग हैं, जीविका दीदी लोग हैं, उनका सब मेरे देखिए बनियापुर, रेणु कुमारी, ममता कुमारी, ये सब जो हमारे मेरे एरिया का है वैसे यहाँ पे आ सकता है। तो यहाँ पे आप अपने डिस्ट्रिक्ट का नाम लिख के यहाँ पे आप सर्च करके मंगा सकते हैं। और मैं आपको अब दिखाने वाला हूँ फॉर्म, ठीक है। ये तो आप बारीकी से समझ गए होंगे कैसे निकालना है। तो यहाँ पे मैं आपको अब फॉर्म दिखाता हूँ। ये तीन पेज का पीडीएफ फाइल है, ओके। ये देख सकते हैं तीन पेज का पीडीएफ फाइल है, ये नया फॉर्म है। तो इस फॉर्म का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा, इस वहाँ से आप डाउनलोड करके और प्रिंट निकाल निकाल के आप इसे भर के आप अपने जीविका दीदी का, आपको तो मैंने बता ही दिया है कि आपको कहाँ से लिस्ट निकालना है, कहाँ से नंबर निकालना है, कैसे क्या करना है। तो वहाँ से आप निकाल के अपने एरिया का पता करके उसके बाद से ये फॉर्म उन्हें सबमिट कर सकते हैं। और उसको सबमिट करने के बाद ही आपका सात दिन से नौ दिन के अंदर आपका ये राशन कार्ड नया तैयार होके मिल जाएगा। ओके, अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।